नमस्कार दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आने वाले बहत्तर घंटों में ग्रह नक्षत्र का ऐसा परिणाम आपको देखने को मिलेगा कि आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी। कुछ ऐसी घटनाएं भी होंगी जिनकी आपने कल्पना नहीं की होगी, जिन्हें देखने के लिए आपकी आंखें तरस गई होंगी। आपको भी अपने कानों पर यकीन नहीं होगा जब इनके बारे में हम बात करेंगे। कुछ ऐसी घटनाएं जो आपके दिल के बहुत करीब है। वीडियो को अंत तक देखिएगा। पूरी वीडियो ग्रह गोचर पर आधारित है। एक एक शब्द सटीक और सही निकलने वाला है जो आपको ध्यान से सुनना है, समझना है और सावधानियों को अपने जीवन पर लागू करते हुए अंत में जो दो उपाय दिए हैं उन्हें भी भली भांति जानना है, परखना है। सबसे पहले जितने भोलेनाथ के भक्त हैं वह इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव सच्चे मन से लिखें। यकीन मानिए आपके भी सारे बिगड़े काम तुरंत ही बन जाएंगे। तो आइए बिना देर करे दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। आने वाले दिनों में आपको किसी काम को लेकर भाग दौड़ भले ही करनी पड़े, लेकिन जब एक से अधिक स्रोतों से धन की प्राप्ति होगी तो बेवजह आप चिंताओं से मुक्त होकर के अपने पैसों को बढ़ाने पर विचार करेंगे। भाग दौड़ करना पड़ सकती है, चिंताओं में उलझना पड़ सकता है, क्योंकि एक से अधिक जगह से धन आने वाला है। और जब इंसान के हाथ में पैसा होता है तो उसके अंदर एक आत्मविश्वास यूं ही जाग जाता है कि मैं करूंगा, क्योंकि पैसा मुझे मिल रहा है। किसी काम के सिलसिले में घर से दूर भी जाना पड़ सकता है। देखिए, कई बार हमें पढ़ाई करने के लिए, नौकरी करने के लिए, किसी प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए घर से बाहर जाना पड़ता है। ये हम मजबूरी में करते हैं और अपने ही परिवार के लिए करते हैं, तो थोड़ा सा मन कठोर रखना सीखिए, क्योंकि अगर आप इमोशनल बहुत ज्यादा हो जाएंगे तो जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। क्योंकि कंफर्ट जोन को जब तक इंसान नहीं छोड़ता है तब तक वह जिंदगी की अहमियत को नहीं समझता है। क्रोधी स्वभाव जो आपका है, जो आप बात बात पर चिढ़ जाते हैं, किसी को भी कुछ भी भला बुरा कह देते हैं, वह आपके लिए मुसीबत पैदा कर सकता है। यह बात ध्यान रखिएगा। इसी के साथ आपकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं होगा जब आपका रुका हुआ धन माता रानी के आशीर्वाद से पुनः प्राप्त हो जाएगा। आपकी मुलाकात किसी ऐसे अजनबी के साथ होने वाली है जिससे कि आपका मन उनसे बात करके बड़ा प्रसन्न रहेगा। वह आपको समझेंगे, आप उनको दो बातें बताएंगे और आपके प्रेम जीवन में बहुत अच्छे संकेत यहां पर नजर आ रहे हैं। आपके किसी किसी नए काम के प्रति रुचि जागृत होगी। देखिए, नया काम करना बहुत अच्छी बात है, अपने छुपे हुए टैलेंट को बाहर निकालना बहुत अच्छी बात है, लेकिन अपने टैलेंट पर घमंड करना बहुत बुरी बात है। बहुत सारे लोगों के पास जब कुछ कला आ जाती है, कोई हुनर आ जाता है, कोई टैलेंट आ जाता है, तो वह उसका घमंड करने लगते हैं। लेकिन हम आपको सिर्फ इतना कहेंगे कि जो पत्थर होता है वह पानी में अपने वजन के कारण ही डूबता है, जो उसका हुनर है।
अगर आप भी अपने हुनर का घमंड करेंगे तो आप भी डूब जाएंगे, इसलिए विनम्र रहिए। ज्ञान और धन बांटने से बढ़ता है, आप जितना इसे बांटेंगे उतना ही बढ़ता चला जाएगा। तो चिंता करने की कोई बात नहीं है। अगर आपका कोई संपत्ति संबंधित विवाद कोर्ट कचहरी में चल रहा था तो उसमें आपको जीत मिलने वाली है। प्रबल संभावनाएं हैं। गृहस्थ जीवन जी रहे लोगों को थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। आपसे कार्य क्षेत्र में यदि कोई गलती हुई थी तो उसे छुपाने की बजाय अगर एक बार सबके सामने उसे एक्सेप्ट कर लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि गलतियों को न बताकर हम एक और बड़ी गलती करते हैं, लेकिन गलती बताकर के हम अपने दिल का बोझ समाप्त कर लेते हैं और बहुत अच्छा लाभ हमारे को होता है। यदि आप किसी मांगलिक उत्सव में सम्मिलित हो तो वह बहुत ही तोल मोल कर बोले, नहीं तो आपकी कोई बात लोगों को बुरी लग सकती है। आपको कुछ नवीन स्रोतों से आय की प्राप्ति हो सकती है और कार्य क्षेत्र में भी कुछ नई योजनाओं की शुरुआत आप कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों, जो लोग नौकरी में कार्यरत हैं उन्हें तरक्की मिलती दिख रही है, लेकिन जो लोग विदेशों से आयात निर्यात का व्यवसाय करते हैं उन्हें कोई बड़ी डील को फाइनल करने का मौका मिलने वाला है। आपकी कोई पुरानी गलती लोगों के सामने आएगी और संतान से आपकी किसी बात पर झड़प हो सकती है। माता पिता से यदि आप कोई मदद मांगेंगे तो वह मदद आपको बड़ी ही आसानी से मिल जाएगी। आपके जीवन में एक नई बौछार आने वाली है। अंतरिक्ष में उपस्थित ग्रह धन योग का निर्माण कर रहे हैं और आपके जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव आने वाला है, परंतु कुछ गलतियां आपको भूल से भी नहीं करनी है, वरना पछताना पड़ सकता है। आने वाले बहत्तर घंटों में पैसों का पहाड़ लगने वाला है, परंतु अब आप सोचेंगे कि ऐसा कैसे वह होगा। आपकी मेहनत के दम पर, आपके भाग्य के दम पर और आपकी कर्मठता के दम पर। जी हां, जितना ज्यादा आप कर्म प्रधान रहेंगे, जितना ही ज्यादा आप अपने कर्म को आगे रखेंगे, अपने काम में माहिर होंगे, तो आपके लिए अगले बहत्तर घंटों में धन योग के बहुत ही ज्यादा आसार हैं। आप महसूस करेंगे चार से पांच जरियों से आपको धन की प्राप्ति हो रही है, परंतु धन की प्राप्ति होना तब रुक जाएगी जब आप अपने कंफर्ट जोन में ही पड़े रहेंगे। आलस्य में, गप्पे बाजी में या फिर यूं कहें तो जल्दीबाजी में अपना दिन नहीं बिताना है। एक के काम को तल्लीनता के साथ करना है, अपनी सूझबूझ के साथ करना है, डेडिकेशन के साथ करना है, तो यकीन मानिए पैसों का पहाड़ जरूर लगेगा। इसकी शत प्रतिशत गारंटी है। जी हां दोस्तों, परिस्थितियां थोड़ी कठोर रहेंगी। कहने का तात्पर्य है वर्कलोड ज्यादा रहेगा, परंतु यही तो संकेत हैं कि धन लाभ भी ज्यादा रहेगा। छोटे छोटे कार्यों को पूरा करने के लिए आपको एडी से लेकर चक का जोर लगा देना चाहिए और साथ ही में अगर आप आत्मविश्वास, समयबद्धता के साथ काम करेंगे तो आपको जो सफलता मिलेगी वो हैरान करने वाली होगी। निवेश या उधार आदि में सतर्कता रखें।
ग्रहों की दशाएं फिलहाल आर्थिक मामलों के प्रति बहुत अनुकूल है, तो क्यों ना मौके का फायदा उठाया जाए। भाग्य भी साथ दे रहा है तो क्यों ना जमकर मेहनत की जाए। जी हां, कोई भी बड़ा काम पुख्ता कार्य योजना के साथ कीजिए, क्योंकि योजना नहीं है तो आपको यह नहीं पता मुझे अगला स्टेप क्या लेना है, अगला कदम क्या उठाना है, तो काम करने में मजा नहीं आता। योजना बनाइए, उसके बाद काम कीजिए, सफलता हंड्रेड परसेंट आपकी है। वैचारिक मतभेद की सूरत में एक बार वरिष्ठ की सलाह बहुत उपयोगी रहेगी। नौकरी पेशा लोग समय का सदुपयोग करें, सजग रहें। कारोबारी नए काम में हाथ न डालें, गड़बड़ हो सकती है, नुकसान हो सकता है। जिस काम को पहले से करते आए हैं या जिस काम में माहिर है उसी में अपना इंटरेस्ट दिखाइए। खान पान संतुलित रखिए, क्योंकि मौसम हाल फिलहाल में बदल रहा है। वहीं दूसरी ओर आंत से संबंधित कोई समस्या है तो मिर्च मसाला या गरिष्ठ भोजन का सेवन मत कीजिएगा। छोटी छोटी बातों पर तूल नहीं देना है, राई का पहाड़ नहीं बनाना है। इस समय बैंक बैलेंस की चिंता कीजिए कि इसे किस तरह से बढ़ाएं। आय बढ़ाने के लिए नई नई प्लानिंग करनी होगी। खुद को आलस्य से दूर रखें। कार्यस्थल पर बॉस आपकी जिम्मेदारियां बढ़ा रहे हैं तो चिंतित नहीं होना है। इससे ही तो आपके भविष्य में प्रगति का मार्ग प्रशस्त होगा। परंतु आप क्या समझते हैं, उस काम को बोझ के नजरिए से देखते हैं, इस वजह से आप अपॉर्चुनिटी को नहीं पहचान पाते। इसी के साथ में जब वह काम आप बोझ के रूप में करते हैं तो उसमें गलतियां भी बहुत करते हैं, जिससे आपकी प्रगति वहीं पर रुक जाती है। विद्यार्थी वर्ग को अपने वर्तमान के निर्णय भविष्य की जरूरतों और बदलाव को देखते हुए ही करने चाहिए। इसी के साथ में अधिक परिश्रम का असर स्वास्थ्य पर भी दिखता है। इसलिए गुरुजी ने कहा है कि मेहनत बहुत कीजिए, कर्म प्रधान रहिए, तो आप दिन रात काम करते रहें। आपका निश्चित सिलेक्टेड समय है, आपको उसी अंतराल में काम करना है दिल से और संपूर्ण कर्मठता के साथ में। ऐसा नहीं है कि आप रात भर सो नहीं रहे और अपने काम को निपटा रहे हैं कि पैसों का पहाड़ बनेगा नहीं। दोस्तों, जितना ज्यादा काम जरूरी है उतना ही ज्यादा आराम जरूरी है, उतना ही ज्यादा परिवार को समय देना जरूरी है। तो अपने निश्चित तय किए गए समय में आपको अपने सभी काम अच्छी तरह से निपटाने हैं। जी हां, जल्दीबाजी में पूरा करने से परेशानी में पड़ सकते हैं। फाइनेंस से संबंध, कारोबार में मुनाफा होने की उम्मीदें हैं। कला जगत से जुड़े लोगों के लिए भी यह दिन बहुत शुभ रहने वाला है। नौकरी कर रहे लोगों को विदेशी कंपनियों से ऑफर मिल सकता है और कारोबारी छोटे छोटे निवेशकों से अधिक लाभ प्राप्त कर पाएंगे। साथ ही में दोस्तों, गलतियों की समीक्षा और सफलता के लिए पुख्ता कार्य योजना में ईमानदारी बरतनी होगी। कुछ लोग आलोचना भी करेंगे, कुछ लोग चुहलबाजी भी करेंगे, परंतु आपको इन पर ध्यान तक नहीं देना है। अगर आप इन पर ध्यान देते हैं तो आप खाली फोकट ही परेशान होंगे। ऑफिस में भी सहकर्मियों से विवाद की आशंका है।
काम में गलती मिली तो उच्च अधिकारी गुस्सा होकर कार्यवाही कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, युवा अपनी संगति और आदतों के प्रति बेपरवाही न दिखाइए। जी हां, क्योंकि यही समय है कुछ कर दिखाने का, और यहां पर गलत राह ले ली तो जिंदगी भी गलत राह पर चली जाएगी और आपके सपने टूट जाएंगे। अगर फिर भी आपके बात समझ नहीं आती है तो किसी बड़े और गुरु का मार्गदर्शन लीजिए और अपने जीवन को सही ट्रैक पर लेकर आइए। मन सकारात्मक बनाए रखते हुए विरोधियों से जूझना पड़ सकता है। अपनी ऊर्जा बनाए रखिए और आजीविका के क्षेत्र में कुछ बेहतर प्लानिंग आप करने वाले हैं। कार्यस्थल पर विरोधियों के कुचक्र को फेल करने में आप सतर्क रहें। कारोबारी वर्ग को उधार का भुगतान लेते हुए लेन देन साफ रखनी होगी। जी हां, इलेक्ट्रॉनिक सामान की खरीदी बिक्री करने वाले बहुत लाभ में रहेंगे और युवा खुद को अपडेट रखें। खेल में बेहतर प्रदर्शन के लिए परिश्रम को बढ़ाइए, क्योंकि प्रैक्टिस मैच मैन परफेक्ट यानी कि प्रैक्टिस के माध्यम से ही इंसान सफल होता है, सक्सेसफुल होता है। तो आपको भी इसी रणनीति पर कार्य करना है। खेल में बेहतर प्रदर्शन के लिए परिश्रम बढ़ाइए तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दवाओं से रिएक्शन या एलर्जी की आशंका है तो बेवजह वह गोली न ले जो बीमारी की है ही नहीं, अन्यथा इसका हर्जाना आपको भुगतना पड़ सकता है। इस सप्ताह अपने सोचे हुए काम को पूरा करने के लिए अपना पूरा दमखम लगा देंगे। खास बात यह है कि ऐसा करते हुए उन्हें स्वजनों और शुभचिंतकों का पूरा सहयोग और समर्थन पूरे सप्ताह मिलता रहेगा। पूरे सप्ताह आपके भीतर गजब की ऊर्जा और आत्मविश्वास देखने को मिलेगा। आप अपना कार्य पूरी एकाग्रता के साथ करेंगे। नौकरी पेशा लोगों को कार्य क्षेत्र में अनुकूलता बनी रहेगी और व्यवसाय से जुड़े लोगों को कारोबार में मनचाहा लाभ मिलेगा। सप्ताह के मध्य में सत्ता सरकार के सहयोग से आपको कोई बड़ी डील करने को मिल सकती है। विदेश से जुड़े काम करने वालों को इस सप्ताह कोई बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। घर परिवार की दृष्टि से सप्ताह के पूर्वार्ध के मुकाबले उत्तरार्ध ज्यादा शुभ और सुखमय रहने वाला है। इस दौरान घर के किसी प्रिय सदस्य की विशेष उपलब्धि से आपका मान सम्मान बढ़ेगा और घर में खुशियों का माहौल बना रहेगा। इस दौरान घर में मांगलिक कार्य संपन्न हो सकते हैं या फिर आपको किसी धार्मिक आध्यात्मिक कार्य में शामिल होने का अवसर प्राप्त हो सकता है। सप्ताह के अंत में सुख सुविधा से जुड़ी चीजों पर थोड़ा ज्यादा धन खर्च हो सकता है। छोटी मोटी दिक्कतों को यदि इग्नोर कर दें तो इस सप्ताह आपका स्वास्थ्य सामान्य रहने वाला है। प्रेम संबंध में आपसी विश्वास और नजदीकियां बढ़ेंगी। लव पार्टनर के साथ बढ़िया ट्यूनिंग बनी रहेगी। दाम्पत्य जीवन सुखमय बना रहेगा। यह सप्ताह मिले जुले फल देने वाला है। सप्ताह की शुरुआत में आपको घर परिवार से लेकर कामकाज की चिंताएं घेरे रह सकती हैं। इस दौरान घर के किसी सदस्य के साथ आपका वाद विवाद हो सकता है।
माता पिता की तरफ से अपेक्षित सहयोग और समर्थन न मिल पाने के कारण आपका मन थोड़ा खिन्न रहेगा। नौकरी पेशा लोगों पर सप्ताह की शुरुआत में कामकाज का जरा ज्यादा ही बोझ बना रहेगा, तो वहीं छोटे मोटे कार्य को करने के लिए आपको अतिरिक्त परिश्रम और प्रयास करने पड़ सकते हैं। इस दौरान आपको कार्य क्षेत्र में अपने विरोधियों से खूब सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी, क्योंकि वे आपके काम को बिगाड़ने या फिर उसमें अड़ंगे डालने की कोशिश कर सकते हैं। इस सप्ताह आपका ध्यान अपने कार्यों से हटकर व्यर्थ के कार्यों में लग सकता है, जिससे आपको खूब बचने की आवश्यकता रहेगी। यदि आप पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हैं तो धन के लेन देन में खूब सावधानी बरतें और किसी पर भी आंख मूंद कर भरोसा करने की गलती न करें। इस सप्ताह वाहन सावधानी के साथ चलाने की आवश्यकता है। इसकी अनदेखी करने पर चोट चपेट लगने की आशंका है। साथ ही साथ किसी भी नियम और कानून को तोड़ने की गलती न करें, अन्यथा आपको आर्थिक नुकसान के साथ तमाम तरह की परेशानी भी झेलनी पड़ सकती है। प्रेम संबंध में सावधानी के साथ पींग बढ़ाएं। वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाने के लिए जीवन साथी की भावनाओं की कद्र करें। अब दोस्तों, आगे वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी गलतियां बताने जा रहे हैं जो आपको अपने जीवन काल में कभी भी नहीं करनी है, वरना हमेशा गरीब ही रहोगे और माता लक्ष्मी आपके घर में नहीं आएगी। पैसों का अनावश्यक खर्च। आचार्य चाणक्य के मुताबिक अगर आप पैसों का अनावश्यक खर्च करते हैं तो इससे मां लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। इतना ही नहीं, जो लोग पैसों का दिखावा करते हैं उनसे भी मां लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं और उन्हें आशीर्वाद भी नहीं मिलता है। चाणक्य कहते हैं कि ऐसे लोग स्वयं अपनी बर्बादी का रास्ता खोलते हैं और कंगाली भोगते हैं। शाम के वक्त झाड़ू। चाणक्य के अनुसार कभी भी शाम के वक्त घर में झाड़ू पोछा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि मान्यताओं के अनुसार शाम के समय लक्ष्मी माता घर में आती है और उस वक्त अगर घर के दरवाजे पर कचरा गंदगी रहेगी तो लक्ष्मी जी इसे देखकर वापस चली जाती हैं। व्यवहार या आचरण। आचार्य चाणक्य के अनुसार जो लोग बुजुर्ग, विद्वान, महिलाओं या गरीबों को परेशान करते हैं या फिर उनका लगातार अपमान करते हैं, ऐसे घरों में मां लक्ष्मी कभी नहीं ठहरती है। दूसरों के साथ दुर्व्यवहार करने वालों से मां लक्ष्मी सदैव रुष्ट रहती हैं। इसलिए कोशिश करें कि घर पर ऐसी गलतियां बार बार ना दोहराएं। अपने खर्चों पर काबू रखना सीखें मित्रों, क्योंकि आपके खर्चे जो हैं इस वक्त हद से ज्यादा हो रहे हैं, जिसकी वजह से आर्थिक स्थिति भी बिगड़ रही है और हाथ खोलकर व्यय करने से बचना चाहिए। क्योंकि मित्रों, हाथ खोलकर अगर आप पैसा खर्च करेंगे तो दिक्कत अभी तो नहीं आएगी, लेकिन आगे चलकर जब आपको पैसों की अचानक जरूरत पड़ेगी तब आपको पछतावा होगा, या फिर आपने पहले पैसों की बचत क्यों नहीं की। घरेलू मोर्चे पर समस्या खड़ी हो सकती है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। इसलिए तोल मोल कर ही बोलना बेहतर है और अपने प्रिया के लिए बदले की भावना से कुछ हासिल नहीं होगा तो आप कुछ करने में और कुछ सोचने में समर्थ हो पाएंगे। अपने प्रिया को अपने सच्चे जज्बात से परिचित करना चाहिए। आपका प्रिय आपसे मित्रों क्या कहना चाह रहा है और किया नहीं, क्योंकि जब दोनों में एक दूसरे को परखने की और समझने की नीड होगी, अर्थात जरूरत होगी, तब आप रिश्ते अच्छे से निभा पाएंगे। आज किए गए निवेश कल के लिए फायदेमंद साबित होंगे, लेकिन आपको भागीदारों से विरोध का सामना करना पड़ सकता है। समय का दुरुपयोग नहीं बल्कि सदुपयोग करना सीखें। यदि आपके पास खाली वक्त है तो कुछ रचनात्मक करने की कोशिश करें। भक्तों को बर्बाद करना अच्छी बात नहीं मित्रों। आज पड़ोस की किसी सुनी सुनाई बातों को लेकर आपका जीवन साथी दिल का हाल बना सकता है। आप घूमने फिरने और पैसे खर्च करने की मूड में होंगे, लेकिन अगर आपने ऐसा किया तो आपको बाद में पछताना भी पड़ सकता है। इसलिए मित्रों, घूमने फिरने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन जो फिजूल खर्ची है उसी पर नियंत्रण रखने की कोशिश करनी होगी। जिन लोगों से आपकी मुलाकात कभी-कभी ही होती है, उनसे बातचीत और संपर्क करने के लिए बहुत ही बेहतरीन समय का निर्माण हो रहा है। मित्रों, बता देते हैं कि संभव है कि कोई आपसे अपने प्यार का इजहार करें, दूसरों को ऐसा कम करने के लिए बाध्य ना करें जो आप स्वयं ना करना चाहे। मित्रों, जिस काम को करने में आपको ही दिलचस्पी ना हो वही कम यदि आप लोगों से करवाएंगे तो मित्रों मुमकिन है कि आपको विरोध का सामना करना पड़े। आप बिना किसी वजह के कुछ लोगों के साथ उलझ सकते हैं। ऐसा करना आपके मोड को तो खराब करेगा ही, साथ ही इससे आपका कीमती समय भी बर्बाद होगा और आपकी इच्छा भी मित्रों बिगड़ेगी। इसलिए आपको बता देते हैं कि आपको मित्रों बेकार के विवादों से दूर रहना है, लड़ाई झगड़ों से दूर रहना है। मित्रों की अपने और अपने परिवार के लिए समय निकलना बहुत जरूरी है। आज के दिन आपके और आपके जीवन साथी के लिए गहरी एवं आत्मापूर्ण बातें करने का सही समय है। वहीं यदि आप किसी से प्रेम करते हैं तो उसे प्रेम के बारे में आप अपने घर वालों को बता सकते हैं। साथ ही दोस्तों, आपको इस वक्त अपनी सोच को बेहतर बनाना है। अगर किसी ने आपके साथ गलत किया है तो इसका मतलब यह नहीं कि आप भी उसके साथ गलत करें। दोस्तों से आपके कर्म खराब होंगे और जब कर्म खराब होंगे तो आपका नसीब ही खराब होगा। इसलिए आपको अच्छे कर्म, अच्छी सोच और अच्छी नीयत से आगे बढ़ाना है, क्योंकि अगर आप भी सामने वाले की तरह बन गए तो फिर आप में और सामने वाले में कोई फर्क नहीं होगा। दोस्तों, आपको बता देते हैं कि इस वक्त बेहतरीन धन से संबंधित योग बन रहे हैं। आपके ग्रह सितारे स्पष्ट संकेत दे रहे हैं कि पैसा चारों ओर से आएगा और बहुत अच्छी मात्रा में आएगा। एक बात का ध्यान रखिए कि जितना ज्यादा आप सकारात्मक रहेंगे, जीवन में उतनी ही ज्यादा परिस्थितियों आपके अनुकूल रहेंगी।
बेकार की चिंता और बेकार के तनाव में अपने वक्त बिल्कुल भी बर्बाद ना करे।